राम राम। प्रथम गुरु को सिमर के फिर ध्याऊं गणेश, सिमरू माता शारदा कंठ करो प्रवेश। lalkitab ज्योतिष शास्त्र और हमारे ऋषि मुनियों, हमारे विद्वान ब्राह्मणों, पंडितों की इस विद्या की कक्षा में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हमारे पूर्वजों ने हमें किस तरह से जीने की कला सिखाई थी जिससे हमारे ग्रह खराब ना हो और हम अपना जीवन सादे ढंग से जीते हुए कुछ अद्भुत अपनी जीवन शैली में बदलाव करके अपने ग्रहों को अच्छा कर ले। तो आइए जानते हैं क्या थे वह रहस्य। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा आधुनिकता की। आज के समय में कैप आ गई है, ठीक है। तो ये कैप का कलर नोट करिएगा, खाकी रंग का है। तो खाकी रंग जो है तो हमारी पुलिस की वर्दी का होता है। तो आपने कभी सोचा है कि खाकी रंग का चुनाव ही क्यों किया गया है पुलिस की वर्दी में? ये बहुत बड़े रहस्य की बात है, बताता हूं आपको आगे। तो ये खाकी रंग की कैप आ गई, आधुनिकता है भैया, सर्दी आ चुकी है। पंजाब में रहता हूं, थोड़ा सर्द मौसम है यहाँ पे, अभी टेम्परेचर धीरे धीरे डाउन जा रहा है और ये दिसंबर महीने का समय है जब ये वीडियो शूट हो रहा है। आपको शायद आगे मिले थोड़ा और जाकर। तो ये देखिए यहां पर सर्दी के लिए इस तरह की कैप, ठीक है ना। तो ये मौसम के अनुसार, तो ये भी हो गई, ये कलर भी आपने नोट कर लिया, खाकी है, ठीक है ना। और ये देखिए ये ब्राउन, ठीक है ना, ये देखिए, ठीक है। तो ये सर्द मौसम के लिए है। अब कई लोग कैप धारण नहीं करते, लेकिन भारत के कुछ ऐसे इलाके या विश्व के कुछ ऐसे इलाके हैं जहां पर मौसम एक समान रहता है, मतलब ना ज्यादा सर्दी ना ज्यादा गर्मी। तो यहां पर हम क्या करेंगे, ये देखिए, ये है व्हाइट कलर का हैंकी कॉटन का, ठीक है ना। ऐसा आपने देखा भी होगा, कई लोगों को धारण करते हुए अपने सर पे धारण करते हैं, ठीक है ना। तो ये आपने देखे सभी प्रयोग, तो ये क्यों किए गए इसको समझना है, ठीक है ना। तो इस तरह से हम करते हैं, ठीक है ना। व्हाइट कलर का रुमाल कई लोग आपने देखे होंगे हेलमेट के नीचे भी ये पहनते हैं, हेलमेट उतारते हैं तो ऐसा आपको व्हाइट कलर का हैंकी उनके सर पर दिखाई दे जाता है। तो अब मैं आपको इस चीज के बदलाव और चमत्कार और उपाय का रहस्य बताता हूं। देखिए, सबसे पहले हम अपने बुजुर्गों को याद करते हैं, पुराने समय में चलते हैं। आप याद करें, कोई मंदिर का पुजारी पंडित पुराने समय का, वह सर पे पगड़ी बांधते थे, खास तौर पर हरियाणा पंजाब की बात कर रहा हूं। राजा महाराजा लोग सर पे पगड़ी क्यों बांधते थे भैया, क्या जरूरत थी?
बांधते थे। चाहे वो राजा किसी भी जगह का हो, चाहे सिकंदर ही क्यों ना हो, चाहे पश्चिमी देशों का कोई राजा क्यों ना हो, सर पे कुछ ना कुछ पहना जाता था। क्यों? वाई? क्या जरूरत पड़ गई ऐसी, है ना? देखिए, ये जो हमारा सर है ना, ये शैतान का सर है सही मायने में। यानी कि इसके अंदर अगर हम इस खोपड़ी को काटें यहां से तो एक भेजा मिलेगा, ठीक है ना, जिसको हम दिमाग कहते हैं। तो ये जो दिमाग है इसको दो ग्रहों के साथ मुख्यतः जोड़ा गया है, एक बुध के साथ, एक राहु के साथ। सारा खेल इसका है। ये हमारे दिमाग में कोई उल्टी पुल्टी खुराफात पैदा ना करे, गलत विचार ना आए। और खास तौर पर ये इतना जो हिस्सा है हमारा, ये ये है ना, ये हमारी सारी बॉडी को चला रहा है। ये हमें मजबूर कर रहा है वो कार्य करने के लिए जो हम नहीं भी करते। सिर्फ इतना हिस्सा, इतना थॉट प्रोसेस है जो आपसे अपनी मर्जी करवाता है, अपने लिए जो वो करवाना चाहता है वो करवाता है, ठीक है। तो इतने हिस्से को अगर हम देखें तो ये है राहु का हिस्सा है, ठीक है। और ये राहु का हिस्सा आपने कहानियों में भी सुना होगा, जब विष्णु जी ने राहु का सर काटा था तो धड़ अलग हो गया था, इतना सा सर अलग हो गया था। राहु अमर हो चुका था, इसलिए मर तो सकता नहीं था, तो वो राहु के सिर हमारे सर पे बैठ गए हैं आके। तो ये राहु को शांत करते हैं दो तीन ग्रह मुख्यतः। ये जो व्हाइट कलर है ये है चंद्रमा का, ठीक है। और ये चंद्रमा जब हमारे सर के ऊपर चढ़ जाता है तो इससे राहु और बुध दोनों शांत होते हैं। बुद्धि को भी शांति मिलती है, है ना, बुद्धि को भी शांति की तलाश रहती है। और राहु का थॉट प्रोसेस रात के समय में शांत हो जाता है। रात क्योंकि चंद्रमा की होती है, चंद्रमा निकला होता है ना रात में जब हम सोते हैं, तो उस समय हमारे सारे विचार रुक जाते हैं, बुद्धि शांत होके सो जाती है, फिर सुबह उठ के वही कहानी शुरू हो जाती है। तो ये व्हाइट कलर चंद्रमा मून का है, और कॉटन जो होता है प्योर कॉटन, वो हमेशा चंद्रमा का कपड़ा माना गया। तो ऐसा रुमाल जब आप सर पे रखते हैं, इससे राहु ग्रह ठीक होता है। इसको अलग अलग तरीके से हर मजहब में अपनाया गया है। दुनिया का कोई मजहब ऐसा नहीं है जहां पर सर को ढकने की बात ना की गई हो। वो अलग बात है, उसे धार्मिक आस्थाओं के साथ जोड़ दिया गया, लेकिन अगर हम उसकी गहराई में चलते हैं तो उसकी गहराई में यही चीज छुपी है। क्योंकि ऐसा ही क्यों जरूरी पड़ा कि हमें सर को ढकना पड़े? राजाओं महाराजाओं को ताज क्यों पहनाने पड़े? क्या जरूरत थी?
तो इसके पीछे यही है, क्योंकि सारा खेल इस बुद्धि का है। बुद्धि अगर सद्बुद्धि पे चले तो बहुत बढ़िया, बुद्धि अगर कुबुद्धि पे चले तो नाश। तो इसलिए सद्बुद्धि पर चलाने के लिए हमेशा चंद्रमा यानी कि शांत दिमाग का सहारा देना पड़ता है। इसके अलावा सूर्य की किरणें, ये देखिए, सूर्य की किरणें जब हमारे सर पे पड़ती हैं तो ये हमारे बाल है ना जो, ये ब्लैक हैं, काले बाल हैं शनि के। और जब सूर्य की किरणें यहां पर पड़ती हैं तो कहते हैं सूर्य और शनि का जब टकराव होता है तो मंगल बद हो जाता है, शुक्र खराब हो जाता है। तो इसलिए हमारे ऋषि मुनियों ने, हमारे विद्वानों ने, पंडितों ने, ब्राह्मणों ने, हमारे बुजुर्गों ने यह प्रथा चलाई कि सर पे पगड़ी डालेंगे। तो पगड़ी आज भी हमारे भारत के अलग अलग जगह पर पहनी जाती है। उसका सिद्धांत यही है कि आपका मंगल बद ना हो। मंगल बद क्या है? भाइयों से टकराव ना हो, बुद्धि खराब ना हो, गलत वाणी ना बोलें, बीमारियां घर में ना आए, आपकी सेहत अच्छी रहे, आपके जीवन साथी की सेहत अच्छी रहे और बेवजह के उल्टे पुल्टे ख्याल आपके दिमाग में ना आए। इसी वजह से पगड़ी पहनी जाती थी। लेकिन समय ने ऐसा चक्कर चलाया कि वही सारी चीजें हमने अपने बुजुर्गों को, है ना, अनपढ़ गवार कहकर वो सब चीजें छोड़ दी। आधुनिकता तो आपके जीवन में आ गई, शांति नहीं आई, वो ना ही आनी है, आ ही नहीं सकती। आप जितने आधुनिक होंगे आपको गैजेट तो मिलते जाएंगे। हो सकता है आज आप कार चला रहे हैं, कल आप अपने छत पर उड़ती हुई कार रखें, ये होगा ही होगा। आपके जीते जी हो सकता है आप अपनी आंखों से ये मंजर देखें, उड़ने वाले मोटरसाइकिल, उड़ने वाली कार और आपके पीठ पर गैस सिलेंडर लगाकर आप खुद उड़ेंगे। ज्यादा दूर नहीं है, बहुत जल्दी, मुझे लगता है 20 या 25 साल में ये सब आपके सामने होता हुआ नजर आएगा। सड़कों पे लोग नहीं चलेंगे, आसमान में चलेंगे। तो आधुनिकता जितनी मर्जी आपके जीवन में आ जाए, लेकिन अगर आपने अपने संस्कारों का हाथ छोड़ दिया ना, शांति नहीं आएगी, पीस ऑफ माइंड नहीं आएगी, ये ध्यान रखें। तो ये ये रुमाल, इसकी जगह व्हाइट पगड़ी, व्हाइट पगड़ी, व्हाइट कैप भी हो सकती है, लेकिन वो कॉटन की हो, अपने सर पे रखें जिससे आपका rahu ठीक रहे। अब बात करते हैं खाकी रंग की। ये जो खाकी रंग है ना, ये खाकी रंग क्यों मैंने इस्तेमाल किया, समझते हैं। ये रंग एक्चुअल में सूरज और मंगल दोनों के साथ रिप्रेजेंट होता है। कहने का मतलब है कि हमारी पुलिस को वर्दी इसलिए दी गई है कि वह मंगल का रंग खाकी लगाकर अपने शरीर पर आम जो जनता है जो जनता है उसकी रक्षा करे। पुलिस का काम रक्षा करना ही है। इसीलिए अधिकतर देशों में आपको देखने में आता होगा पुलिस की वर्दी का रंग खाकी है। तो क्या ये सोचते हैं आप कि महज इत्तेफाक है? इत्तेफाक इस दुनिया में कुछ भी नहीं है, खासतौर पर तो भारत में बिल्कुल भी नहीं। भारत में जितना ज्योतिष को मानने का और उसको स्वीकार करने का प्रचलन था, शायद उतना भारत के अलावा और किसी देश में नहीं था। ज्योतिष यहीं से ट्रेवल करता हुआ हर देश में गया है और हर देश ने अपने ये जो हमारे कल्चर को सीख के अपने तरफ फिर अपने तरीके से उसको ढाल के अपना लिया, मोटे तौर पर अगर हम देखें। लेकिन ये सारा भारत की देन है ज्योतिष। तो ज्योतिष के बारे में रिसर्च जितनी राजा विक्रमादित्य के समय में हुई है ना, उतनी किसी समय में नहीं हुई। इसीलिए विक्रमी संवत चला आता है। इसके बारे में भी किसी दिन बात करूंगा। तो ये खाकी रंग पुलिस का है, है ना। तो पुलिस मंगल को रिप्रेजेंट करती है और सूर्य को भी रिप्रेजेंट करती है, क्योंकि पुलिस आपसे डिसिप्लिन मेंटेन करवाती है, आपको अनुशासन में लाती है। तो इसलिए सूर्य और मंगल दोनों का रंग है। तो जब हम इसको सर पे धारण कर लेते हैं, ठीक है ना, ये क्या है, हमारी खोपड़िया, खोपड़िया हमारी हो गई शांत जैसे ही हमने मंगल को धारण किया, क्योंकि lalkitab में ये सिद्धांत है कि मंगल के द्वारा rahu शांत हो जाते हैं। तो इसलिए जब हमने मंगल के रंग की कैप अपने सर पे ढाली, और वो भी कॉटन की, चंद्र भी इसमें आ गया और सूर्य भी इसमें आ गया, तो तीन ग्रहों ने मिलकर क्या किया, rahu को शांत कर दिया। आगे चलता हूं, एक रंग और था, है ना, वो रंग था ये। तो यहां पर कई लोग हो जाते हैं गंजे, ठीक है ना, बाल नहीं रहते उनके सर पे। तो यहां पर जो गंजा सर है ना, मंगल बद का माना गया है। मंगल बद मतलब कि उन लोगों की जिंदगी में कहीं ना कहीं ऐसी घटनाएं होती हैं कि घर में खुशियां ना आ पाना, बीमारियां लगातार रहना, बेवजह की परेशानियां, उनकी बहन बेटियां बीमारी से ग्रसित रहना या किसी तरह से दुखी रहना। तो गंजा सर देखो, इसमें अब कुदरत की तरफ से होता है, किसी व्यक्ति का कोई कसूर नहीं है। लेकिन हमारे ऋषि मुनियों ने, हमारे विद्वान पंडितों ने, पुजारियों ने, ब्राह्मणों ने क्या किया कि ज्योतिष पर, क्योंकि इनके हाथ में ही था सारा ज्योतिष, तो इन्होंने ज्योतिष पर ऐसी ऐसी रिसर्चेस की कि जिसके द्वारा हम अपने उन ग्रहों को ठीक कर लें। तो जब उन्होंने देखा कि जिनके सर से बाल उड़ जाते हैं वो लोग इन प्रॉब्लम से घिर जाते हैं, तो उसके लिए उन्होंने निदान ये फिर ब्राउन कलर की कैप का दिया। इसमें शरबती रंग की कैप भी आ जाती है, शरबती रंग की कैप भी बाजार में मिलती है। उन्होंने उस समय पगड़ियां लगवाई थी, कैप तो आज के समय की देन है, लेकिन सनातनी लोगों ने ये कैप को छोड़ दी, उनको ये बोझा लगता था। तो मल्टीनेशनल कंपनी में जहां गोरों के द्वारा संचालित कंपनियां हैं, एजुकेटेड लोगों के द्वारा संचालित कंपनियां हैं, बहुत पढ़े लिखे लोगों के द्वारा संचालित कंपनियां हैं, वह वहां ऐसे ही आप बन के जाएंगे ना तो आपको छोटा भीम कह के पुकारेंगे, जैसा मैं नजर आ रहा हूं, ठीक है। तो यहां पर फिर ये चीजें बंद हो गई, लोग छोड़ते चले गए। तो जब छोड़ते चले गए तो फिर जिंदगी में दुख बढ़ते चले गए। तो यहां पर मैंने यही कहना था कि आप अपने जीवन में इन चीजों को अपना लें किसी तरीके से भी। मान लीजिए आप बहुत बड़ी पोजीशन में हैं, आप आप किसी मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब कर रहे हैं। अरे भाई, जितनी देर तक कंपनी में हो, कंपनी के हो, बाद में तो तुम स्वतंत्र हो ना, ठीक है ना। तो उस समय आप भैया धूप में निकलते हुए, कम से कम धूप में निकलते हुए ऐसा काम करो, चाहे व्हाइट रुमाल चाहे कैप, है ना, ये अपने सर पे डालो धूप में निकलते हुए, क्योंकि ये सारी लड़ाई धूप की है। जब छांव होगी तब जरूरत नहीं है हमें सर ढकने की, सिर्फ धूप में जरूरत है। रात को देखा होगा ना, हमारे बुजुर्ग भी, अगर किसी के बुजुर्ग पगड़ी लगाते रहे होंगे तो रात को वो पगड़ी उतार देते थे, है ना। सोना भी होता था, वैसे भी सूरज चला जाता था तो फिर पगड़ी का इतना महत्व नहीं रह जाता था। तो ये सारी कथा कहानी जो इतनी लंबी मैंने आपको सुना दी है, ये सब करने से आपके राहु ग्रह ठीक हो जाते हैं। तो बड़े बड़े उपाय, बड़े बड़े काम करवाने की जरूरत नहीं है। जीवन शैली में छोटे छोटे बदलाव कर लो, इसी से आपके ग्रह ठीक हो जाएंगे और जिंदगी सुखद बन जाएगी। और बहुत कुछ है, आता रहेगा आपके सामने, लेकिन आज बस यही बताना था कि ये साइंस क्या है, इसके पीछे क्या लॉजिक, क्या सिद्धांत काम करते हैं। ऐसी आशा करता हूं आप मेरी बात को समझे होंगे और समझने के बाद अपनाने की कोशिश करें। ये ध्यान रखें कि हमें धूप में ही इन चीजों का इस्तेमाल करना चाहिए, उसके अलावा जरूरत नहीं है। राहु बहुत बुरा असर दे रहा हो तब इस्तेमाल करें। वैसे राहु लगन में हो तब भी कैप डलवाई जाती है व्हाइट कलर की, राहु दशम भाव में हो तब भी कैप डलवाई जाती है, बृहस्पति पंचम में हो पगड़ी डलवाई जाती है। इसके अलावा सूर्य खाना नंबर दस में हो तब भी शरबती रंग की पगड़ी धारण करने के लिए बोला जाता है, या व्हाइट कलर की कैप धारण करने के लिए lalkitab में स्पष्ट शब्दों में लिखा है। तो ये आपको आपकी विरासत से रूबरू कराने का काम मैं कर रहा हूं, कुछ नया नहीं है। तो भैया यही चीज अपना लो और जिंदगी का मजा लो, आनंद लो। छोटा सा सफर है, कब बीत जाएगा पता भी नहीं लगेगा। बेवजह के दुख, बीमारियां, टेंशनें आपके जीवन में आई हुई हैं, तो ये छोटे बदलाव करो और आनंद लो जिंदगी का। राम राम, जय माता दी।